आजकल हर कोई अमरूद की बागवानी करना चाहता है। जब अमरूद की बागवानी की सोचते हैं तो उसमें पहला प्रश्न आता है कि कितनी दूरी पर पौधे लगाएं। किसान साथियों, सामान्यतः पौधे जो पुरानी पद्धति है उस पर 20 फीट बाई 20 फीट और 18 फीट बाई 18 फीट। अब उसके बाद एक समय आया कि कहा गया कि अगर आप सघन विधि से पौधे लगाते हैं तो आपको पैदावार अच्छी मिलेगी और ज़्यादा मिलेगी। किसान साथियों, यहाँ पर मैं एक बात से सहमत हूँ कि आपको अगर किसी भी विधि से पौधे लगाते हैं तो आपको उत्पादन में बहुत अधिक फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, पौधों की मेंटेनेंस में, उनकी देखरेख में और फलों की गुणवत्ता में अवश्य फ़र्क पड़ेगा। मेरे एक मित्र हैं राम नारायण मेहता जी, जो रांची के रहने वाले हैं और वो पेशे से टीचर हैं। वो मुझे बहुत प्यार करते हैं और वो मेरे लिए कुछ ना कुछ लेख लिखकर भेजते रहते हैं। शायद मैंने पहली एक वीडियो में भी किया था। तो आज हम उनके लेख के द्वारा ये बात करेंगे कि पौधों की ऊंचाई कितनी होनी चाहिए और पौधों की कटिंग जब हम करते हैं तो हमें कितनी कितनी शाखा रखकर करनी चाहिए। यही होगा आज का मुख्य विषय। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा देखिए। अधिकतर किसान मुझसे सवाल करते रहते हैं कि क्या मैं अब कटिंग कर दूं और क्या मैं कब कटिंग करूं। कटिंग जितनी महत्वपूर्ण है उससे अधिक महत्वपूर्ण है कि आपको कटिंग कितनी करनी है और किस समय की कटिंग कर रहे हैं। पहली जो चार कटिंग होती हैं वो हमें पौधों का छत्रक बनाने के लिए करते हैं। दूसरी कटिंग हम किस समय करते हैं, ये हमारा पहला छत्रक के कारण हुआ और दूसरा है कि हमें फसल कौन सी ले रहे हैं। अगर हम बरसात की फसल ले रहे हैं तो हमें कटिंग फरवरी में करनी पड़ेगी। कटिंग इसलिए ज़रूरी है कि हमें ये पता है, हम सब जानते हैं कि अमरूद में केवल नई शाखाओं पर ही फल आते हैं और फूल आते हैं। अगर आप सर्दी की फसल ले रहे हैं तो कटिंग आपको 25 अप्रैल से लेकर 15 जून या 30 जून तक कर सकते हैं। लेकिन हमें जो कटिंग करनी है फसल लेने के लिए, एक बात मुख्यतः ध्यान रखनी पड़ती है कि अगर ये इस पर मेरा इस शाखा पर फल आया है तो हमें इसी शाखा पर की कटिंग करनी होगी, क्योंकि इस शाखा से जो नई कल्ले निकलेंगे उन पर ही फल आएंगे। अगर आपने यहाँ से इसको काट दिया तो अभी तक मुझे केवल एक प्रजाति ऐसी मिली है जिसमें आप कहीं से भी कटिंग करिए फल भरपूर आएंगे, अन्यथा आपके फल नहीं आएंगे।
जो राम नारायण मेहता जी ने मुझे लेख भेजा है, इतना सुव्यवस्थित लेख है कि मैं उसको टाइप करना नहीं चाहता। उनका हाथ से लिखा हुआ है जो मेरी वेबसाइट पर मिलेगा और उसका लिंक भी मेरी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया होगा। वेबसाइट पर आप amrood ki bagavani में जाइए और इस लेख को पढ़िए, डाउनलोड करिए, अपने पास रखिए और इस तरह से कार्य करिए। अब मैं बताता हूं कि उन्होंने क्या लिखा है। किसान साथियों, जो सघन बागवानी होती है उसमें 10 बाई 10 फीट से शुरू होती है, यानी पौधे से पौधे की दूरी 10 फीट और लाइन से लाइन की दूरी 10 फीट। उसके बाद जो अति सघन बागवानी होती है वो कम भी हो जाती है, 10 बाई 5 फीट पर भी हो जाती है कि लाइन से लाइन की दूरी 10 फीट और पौधे से पौधे की 5 फीट, या 2 बाई 1 मीटर जो मीडो बागवानी कहते हैं, जिसे हम जंगल बागवानी कहते हैं, वो होती है। अब सब में आप उतने बड़े पौधे नहीं रख सकते। हमें कटिंग करनी ज़रूरी है और फल भी लेना ज़रूरी है। यही हमारे दो मुख्य सिद्धांत हैं और हम इन दो बातों को ध्यान में रखना है। अब आप देखिए, ये मेरा पौधा कितना बड़ा हो गया। ये ललित का पौधा है और ललित के पौधे की एक बहुत अच्छी पहचान है कि इसकी पत्तियां नुकीली होती हैं और यहाँ शुरू में देखिए जो पहली पत्तियां निकलती हैं उनके किनारे हल्के गुलाबी कलर के होते हैं। इसे आप आसानी से पहचान सकते हैं कि ये ललित का पौधा है। ललित के पौधे की एक और पहचान आप देखेंगे कि इसकी शाखाएं ऊपर की तरह होती है, नीचे की तरफ नहीं आती। इसकी शाखाएं हमेशा ऊपर की ओर होंगी। मेरा सबसे प्रिय अमरूद अब तक जो लगाया है वो ललित है। इस पौधे पर देखिए कि ये सर्दियों का अमरूद है, देखिए कितना फल आया हुआ है। 4 2 6 अमरूद लगे हुए हैं इस टहनी पर और इनमें से काफ़ी अमरूद हम सर्दियों के ले, ये देखिए टहनियाँ झुक गई हैं और इस तरह से आप देखते रहिए कितना अमरूद आया है इस पर। और ये मेरी इस पौधे पर दूसरी फसल है, मैं इससे ज़्यादा बरसात की फसल ले चुका, लेकिन इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये ऐसा पौधा है जो आपको बरसात में भी फसल देगा अच्छी और सर्दियों में भी अच्छी फसल देगा। लेकिन अगर हम दोनों फसल लेते हैं तो पौधे थोड़े अधिक बढ़ जाते हैं, ये सबसे बड़ी समस्या है। अब आइए हम पौधों की ऊंचाई की बात करते हैं। जो दो दूरी मैंने बताई है, हमें पौधारोपण करते समय ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि एक पौधे की छाया दूसरे पौधे पर न पड़े। अगर सर्दियों में जो सूर्य उदय होता है वो पूरब में हमेशा उदय होता है, लेकिन थोड़ा ऊपर जाकर होता है और धीरे धीरे दक्षिण की तरफ वो अधिक झुकाव रहता है। गर्मियों में सीधा सिर पर आ जाता है, लेकिन दक्षिण की तरफ होता है और उधर पश्चिम दक्षिण में जाकर छिप जाता है। तो जो हमारी छाया है पौधों पर, तो छाया लंबी होती है। आप देखेंगे कि इस पौधे पर देखिए, इस पौधे की और इस पौधे की छाया मिली हुई है दोनों की आपस में, क्योंकि इसके सामने लगा हुआ है। लेकिन मैंने पौधारोपण अब इस प्रकार किया है कि आप ये देखिए, ये दो पौधे, ये ये मेरा जो है इलाहाबादी सफ़ेदे का पौधा है। कुछ लोग मुझे कहते रहते हैं त्यागी जी कटिंग ही करते रहते हो या फल लेते हो। ये भी मेरा बहुत प्रिय पौधा है और देखिए किस तरह से आते हैं। इस पे से हम काफ़ी फल ले चुके हैं और बहुत अच्छा भाव चालीस रुपये किलो मेरे यहाँ से तोड़कर ले जाते हैं लोग जो है वेंडर मेरे से पुराने। ये पंद्रह फीट पर दूरी है और इन दोनों के बीच में ये जो दूसरी लाइन है, लाइन से लाइन के बीच की दूरी आठ फीट है और यहाँ पर मैंने ये दूसरा पौधा लगाया है जो कि अब अगले माह एक वर्ष का हो जाएगा और अगले वर्ष मैं इससे फसल लूँगा। तो आप थोड़ा ध्यान से देखिए, ये जो छाया है इसकी अभी यहाँ तक है, इस पौधे तक नहीं आई, इसकी छाया इधर जाएगी, उसकी छाया इधर जाएगी और जो अगला पौधा है इस बड़े पौधे के बाद में है। इस पौधे को मैं हटा दूंगा आप फसल लेकर, तो इसके ऊपर कोई भी छाया नहीं पड़ेगी और इस पौधे की छाया जो ये अगले दो पौधे हैं तो इस पर भी नहीं आएगी, जबकि लाइन से लाइन की दूरी केवल आठ फीट है। इस पद्धति को जिग जैग पद्धति कहते हैं, जो कि मैंने पंद्रह फीट पौधे से पौधे की दूरी है और लाइन से लाइन की दूरी आठ फीट है, क्योंकि मेरे पौधे पहले ही लगे हुए थे। अब बात करते हैं इनकी दूरी की। अगर आप देखें तो हम इसे पंद्रह बाई आठ पर नहीं कह सकते। दोनों पौधों के बीच की दूरी पंद्रह फीट है। ये दूरी यहाँ से अगर मैं लगाता हूँ तो ये मेरी यहाँ पर आएगी और ये मेरी साढ़े सात फीट हो जाएगी। तो अगर आप देखें तो सही दूरी ये त्रिकोणीय जो जो त्रिकोण बना हुआ है ये दूरी है और ये लगभग आपकी बारह फीट पर बैठती है और बारह फीट बहुत अच्छी दूरी होती है। अगर आप जिग जैग पद्धति से पौधे लगाते हैं तो पौधे से पौधे की दूरी पंद्रह फीट रख सकते हैं, बीच में दस फीट की लाइन रखिए और या आठ फीट की लाइन रखिए और फिर उन पौधों के बीच में दूसरी लाइन में पौधे लगाइए। तो ये एक बहुत अच्छी विधि है जिसमें पौधे भी भरपूर होंगे और आपके फल भी अच्छे आएंगे, मेंटेनेंस भी कम होगी। जहाँ तक दूरी का बात है, इसका बहुत सा अच्छा उदाहरण दिया है राम नारायण मेहता जी ने। राम नारायण मेहता जी बहुत पढ़ते हैं और खूब अच्छी तरह पढ़ने के बाद में उस पर मनन करते हैं और फिर लेख लिखते हैं। ये आप जब उनका लेख पढ़ेंगे उसे देखकर ही लग जाएंगे। और मैं इस बात पर अपनी मुझे मतलब गर्व होता है कि मेरे साथ इतने अच्छे लोग जुड़े हुए हैं, जो मेरे से एक आध कोई गलती भी होती है उस पर ध्यान न देकर मेरा क्या योगदान है, मेरा क्या उद्देश्य है, उसमें मेरी सहायता करते हैं।
रामनारायण मेहता जी कहते हैं अपने अनुसंधान के बेस पर कि जो लाइन से लाइन के बीच की दूरी है आठ फीट, अगर आपने ये मान लीजिए 10 बाई 10 फीट पर अमरूद लगाए हुए हैं तो लाइन से लाइन के बीच की दूरी हुई 10 फीट और पौधे से पौधे की हुई 10 फीट, तो आपके पौधे की हाइट कभी भी 10 फीट से ऊपर नहीं होनी चाहिए अगर लाइन से लाइन के बीच की, चूँकि नहीं तो उसकी छाया उसको परेशान करेगी, दूसरे पौधे को ढक लेगी। ये हुई पहली बात। अगर आपकी आठ बाई पाँच पर हैं तो आपकी जो दूरी है वो आठ फीट से बड़ी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी दो बाई एक मीटर पर है तो पौधे की ऊंचाई दो मीटर से अधिक नहीं होनी चाहिए, यानी छः साढ़े छः फीट से अधिक नहीं होनी चाहिए। लेकिन मैं एक बात फिर कहना चाहूँगा कि अगर आप जिग जैग पद्धति से लगाते हैं तो बहुत अच्छे प्रबंधन होता है और कोई बहुत मुश्किल नहीं। ये मेरा धवल का पेड़ है और ये पूरी लाइन धवल की है। धवल एक इतना अच्छा अमरूद है कि मैंने एक चीज़ इसमें नोटिस की है कि इस पर दाग नहीं के बराबर आते हैं, लगभग दाग नहीं आते हैं। इसकी शेप बहुत अच्छी है, इसके बीज भी कम हैं और इसका बहुत सुंदर है और फलन भी खूब आता है। आइए मैं आपको कुछ फल इसके दिखाता हूँ। ये देखिए, रामनारायण जी ने मुझे बैगिंग पर एक लेख भेजा था और मैंने वो लेख पढ़कर कुछ फलों पर बैगिंग की थी। ये देखिए कितना सुंदर अमरूद है, ये आप खुद देखिए, मैंने दिखाया और इससे मैंने बहुत अमरूद लिए हैं। आज एक अमरूद वाला मेरे सिर हो गया, नहीं जी मुझे कितने भी अमरूद दो, अमरूद ज़रूर दो, क्योंकि आपके बाग जैसे अमरूद आसपास नहीं है। अब देखिए मैं एक दूसरा पौधा दिखाता हूँ, फल दिखाता हूँ। ये देखिए, इन्होंने कुछ पन्नियों को सही नहीं किया। देखिए कितना खूबसूरत अमरूद है। ये मैं कहीं तोड़ कर नहीं लाया और सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ। देखें कितना खूबसूरत है। एल फोर्टी नाइन से भी अधिक प्रिय अमरूद मेरे को मिला है। तो किसान साथियों, आज मैंने आपको दो बातें बताई हैं। पौधों की दूरी का कटिंग पर क्या महत्व है, आप चाहे किसी भी पद्धति से लगाएं आपको फलन उतना ही मिलेगा, केवल गुणवत्ता का अंतर आएगा। दूसरा, पौधों की ऊंचाई आपको कितनी रखनी है और कटिंग करते समय उसकी जो कटिंग करेंगे उसकी दूरी कितनी रखनी है, यह भी आपकी पौधों से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी के बीच होता है। और तीसरा, मैंने तीन फल दिखाए हैं जो मेरे बाग में बहुत प्रिय है मुझे और उन्होंने मुझे भरपूर फल दिया है। इतना फल दिया है कि मेरे काफ़ी पेड़ की टहनियों के लिए मुझे बांस लगाने पड़े, मुझे बांधना पड़ा, नहीं तो वो टूट गए। एक है उनमें से इलाहाबादी सफ़ेदा, एक बार फिर देख लीजिए। ये देखिए किस तरह से अमरूद आते हैं, ये देखिए, ये देखिए किस तरह से अमरूद आते हैं। ये टहनी मैंने काट दी थी चूँकि ये टूट रही थी। और दूसरा है ये आपका, देखिए कितना खूबसूरत अमरूद है, ये दूसरा है धवल। और तीसरा मैंने बताया है कि आप स्वयं देख लीजिए कि इस पर सर्दियों का लगभग आधे से ज़्यादा फल टूट चुका है, बरसात के हम ले चुके थे और अभी भी कितना फलन है इस पर, और साइज भी कोई कम नहीं है, कितना अच्छा साइज है। ऊपर की तरफ देखिए आप पूरा का पूरा। ये तीन पौधे हैं। मैं आपको एक बात और बता रहा हूं कि अगले वर्ष मैं फरवरी में अपने यहाँ अपने पौधों से कटिंग लेकर पौधे बनाने की तैयारी कर रहा हूँ। मैंने रूट स्टॉक मंगाई है इस बार, वो ज़मीन में देखिए लगाने का कार्यक्रम चल रहा है और उनको लगा दिया है। फरवरी में इन पर ग्राफ्टिंग होगी मेरे यहीं से लेकर, और एक बाग जो हिसार सफ़ेदा का है मैं वहाँ से लाऊंगा, जो मेरा अच्छी तरह देखा हुआ है, जिन्हें मैं जानता हूँ, वहाँ से कटिंग होकर लाऊंगा। तो लगभग पांच वैरायटी, लखनऊ उनचास, इलाहाबादी सफ़ेदा, धवल, ललित, ताइवान पिंक और एक ये आपका ललित, इनको मैं अपने यहाँ पर बनाने जा रहा हूँ, एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूँ। और मैं हर उस चीज़ की तैयारी कर रहा हूँ कि अभी मैंने कुछ पौधों की जड़ें निकाली हैं, उनको टेस्टिंग के लिए भेज रहा हूँ, क्या इसमें इस समय कोई बीमारी तो नहीं है। अगर बीमारी है तो मैं उसका इलाज करूँगा और उसको निरोग कर कर दूँगा, और जब पौधे तैयार हो जाएंगे फिर उसको टेस्ट कराऊंगा, रेंडमली लेकर कुछ किसानों को बुलाकर और उसको टेस्ट कराकर ये देखूंगा कि इसमें नीमाटोड तो नहीं है, और आपको एक स्वस्थ पौधे दूंगा। इतना कार्य करने में हो सकता है कि उसकी कॉस्ट कुछ थोड़ी ज़्यादा हो जाए, तो निश्चिंत रहिए, मेरे यहाँ केवल एक ही चीज़ की गारंटी होगी कि जो मैं पौधा कहूँगा आपको वही अमरूद आएगा, चूँकि मेरे बाग में आया हुआ है। किसान साथियों, इस वीडियो में हम धन्यवाद करते हैं राम नारायण मेहता जी का, जिन्होंने इतना सुंदर लेख लिखा, और इन्होंने कुछ और लेख मुझे दिए हुए हैं, उन पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। देखते रहिए अमेजिंग किसान का यूट्यूब चैनल। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।